हेलो फ्रेंड, तो आप सबको दिख रहा होगा एक गोल गोल क्या है, तो ये बेसन का लड्डू है और जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और क्या होता है कि ये फेस्टिवल में ही बनता है, ज़्यादातर होली दीपावली में ये सब में बनता है। तो हम लेकर के आए हैं रक्षाबंधन के लिए। तो अब आप लोगों को मार्केट जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, घर में थोड़ा सा बेसन है तो आप लोग बनाइए और घर में ढेर सारे मिल बांट के खाइए। तो बहुत ही आसान लगता है बनाने में, बहुत ईजी से बन जाता है। तो बहुत लोग होता है कि मिस्टेक होता है बहुत सबसे। तो चलिए,
तो आज का रेसिपी बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि रेसिपी बनने वाला है और बहुत लोगों का डाउट आज क्लियर होने वाला है और बहुत कम समय लेता है, बहुत जल्दी बन जाता है। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हैं, सीधा ले चलते हैं अपने किचन में। तो चलिए।
तो इधर हम फ्रेंड ले लिए हैं बेसन। तो बेसन आप जो घर में यूज करते हैं वही बेसन आप ले सकते हैं इस पर। और इसमें हम दो कटोरा बेसन से बना रहे हैं, मतलब आपके पास यदि कप है तो कप से आप नाप लीजिए दो कप, और उसमें दो कप आप एक कप घी डाल दीजिए। घी चाहे आप बटर का यूज कर सकते हैं, पर घी से ज़्यादा अच्छा रहता है क्योंकि घी का खुशबू बहुत अच्छा लगता है और इसमें मेल्ट होने में भी बहुत सहायता मिलता है। तो देखिए हम इसको बहुत ही अच्छे से भून लेंगे। तो थोड़ा सा हमको लग रहा है कि इसमें थोड़ा सा हमको घी थोड़ा और डालने की ज़रूरत पड़ेगी। आप चाहें तो इसमें आप भूनने के बाद आपको लगे तो वापस आप यही ध्यान दीजिएगा कि घी कभी भी आप डालिएगा तो पिघला करके डालिएगा, पहले गर्म करके मेल्ट करके उसके बाद आप इसमें घी यूज कीजिएगा। और अच्छे से हम इसको अच्छे तरीके से पहले इसको भूनना है। तो फ्रेंड थोड़ा सा ये टाइम लेने वाला है क्योंकि मेरा जितना हम इनको भूनेंगे उतना ही अच्छा रहेगा और ज़्यादा भी नहीं भूनना है। आप वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और एक एक स्टेप को ज़रूर फॉलो कीजिएगा क्योंकि आज जो लड्डू आपका बनने वाला है एकदम हलवाई से कम नहीं और खाने में स्वाद बहुत लगने वाला है। तो ये देखिए धीरे धीरे कलर एकदम चेंज होते जाएगा इसका, क्योंकि ये भून भूनते भूनते अपना जो घी होता है वो छोड़ देता है, तो वही होता है। और देखिए पूरी तरीके से कलर चेंज होता है। और जब भी आप लोग भुजिएगा तो धीमा आंच में ही भुजिएगा, फ्लेम को एकदम नहीं, आपको कभी भी बंद नहीं करना है। और इसी तरीके से हम एक एक करके अच्छे से हम भून लेते हैं। तो हमको भूनने में कम से कम 25 से 30 मिनट लगा है, तो अपना अकॉर्डिंग आप लोग देख लीजिएगा। और हमेशा एक थोड़ा चलाते रहना है, वरना क्या होगा कि फिर नीचे बैठ जाएगा, फिर भुना जल जाएगा तो फिर मेरा लड्डू पूरा ख़राब हो जाएगा, फिर वो महक जाता है, बेसन बहुत जल्दी जल जाता है। तो देखिए इसी तरीके से हम इसको चलाते रहना है हमको। और क्या होता है कि घी का जो खुशबू होता है फिर वो चला जाएगा, वरना ज़रा सा भी जलेगा तो फिर घी का खुशबू नहीं आएगा, जला का खुशबू आएगा। और फ्रेंड देखिए, लड्डू तो सभी लोगों को पसंद आता है, एक एक आदमी को घर में सबको पसंद आता है लड्डू, पर बनाने का तरीका बहुत कोई का अलग होता है। बहुत कोई बनाने का प्रयास करते हैं पर वो नहीं बन पाता है। तो अभी हम आपको बताएंगे। देखिए कितना अच्छा से मेरा घी छोड़ रहा है, एकदम मेल्ट हो रहा है, एकदम घी एकदम लग रहा है हलवा जैसा आपको दिख रहा होगा, जैसे सूजी का हलवा बनाते हैं पूरा गीला गीला, बस उसी तरह नज़र आ रहा होगा, क्योंकि भूनते भूनते ये ऑलरेडी ऐसा हो जाता है। और देखिए ये फ्लेम हम दिखा रहे हैं, एकदम फ्लेम ऐसा ही होना चाहिए आपको। आप फ्लेम को बिल्कुल भी अभी बंद मत कीजिएगा, और बंद करने के बाद भी आपको चलाते रहना है, क्योंकि जो हम बर्तन में बना रहे हैं वो धीपा हुआ रहता है। तो इसी तरीके देखिए पूरी तरीके से मेरा घी कैसे मेल्ट हो गया है पूरी तरीके से। और बहुत कोई मिस्टेक कर देते हैं, छोटा-छोटा गलती कर देते हैं तो सारा लड्डू बर्बाद हो जाता है, क्योंकि फिर बनता नहीं है, बनता है तो फिर बिगड़ जाता है और टेस्ट भी एकदम अच्छा नहीं होता है। और इस तरीके से बनाइएगा तो आपको टेस्ट का तो लाजवाब ही रहेगा आपका। तो थोड़ा सा हम इसमें सीड्स डाले हैं खरबूजे का, तो आप लोग चाहें तो कोई सा भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं जो आपको पसंद है, पर आप सच मानिए तो बेसन का लड्डू में यही सब सीड्स ज़्यादा अच्छा लगता है। और देखिए आप चाहें तो इसमें काजू भी कुतर के डाल सकते हैं, बादाम भी डाल सकते हैं। और देखिए कलर देखिए आप लोग, आपके सामने है कलर कितना निखर के आया है। चाहे तो देखिए हलवाई वाला क्या करते हैं कि उसमें फूड कलर डाल देते हैं तो कलर थोड़ा सा आ जाता है, पर यदि आप घर में बनाइएगा तो फूड कलर की कोई ज़रूरत नहीं है। यदि आप बनाइएगा तो क्या होता है, थोड़ा टाइम लेता है, पर अपना मेहनत खुद का रहता है तो बहुत ही अच्छे से इंसान बनाता ही है। तो देखिए एकदम लग ही नहीं रहा है इसमें कि आपको फूड कलर में एकदम एक परसेंट भी हम इसमें फूड कलर कोई भी यूज हम नहीं किए हैं। और बहुत ही अच्छे से देखिए कलर एकदम निखर के आया है। तो ये मेरा पूरी तरीके से अब रेडी हो ही रहा है। अब थोड़ा देर हम इसको मिलाएंगे, उसके बाद हम इसको बंद करेंगे। और आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा आज का रेसिपी और आज का लड्डू कैसा लगा, और आप लोग कौन सा त्यौहार में बेसन का लड्डू खाते हैं। तो ये स्पेशल बन रहा है मेरा रक्षाबंधन के लिए, तो इसी टाइप टाइप में चलाते रहना है। और हम और ये लड्डू एकदम खूब अच्छा से मतलब इसी टाइप में मतलब गोल गोल बहुत ही अच्छे से हो जाता है, बहुत आसानी से। मतलब आपको लगे कि थोड़ा सा मेरा ये सूखा लग रहा है तो आप इसमें गर्म घी एकदम पिघला करके थोड़ा सा आप डाल सकते हैं। अब इसमें हम एक चौथाई कप हम ले लिए हैं भूरा, जो ये शुगर का काम करता है, बहुत ही इजीली मार्केट में मिल जाता है, पतंजलि फ्लेवर का बहुत ही अच्छा रहता है। और आप लोग बिल्कुल भी चीनी पीस करके नहीं डालिएगा, बस यही चीज़ थोड़ा ध्यान देने वाली बात है। यदि चीनी पीस के डालिएगा तो फिर बाद में आपका लड्डू फट सकता है, फिर आपका लड्डू नहीं, बल्कि आप कुछ देर तो लड्डू रहेगा फिर वो बन जाएगा हलवा। तो देखिए आ, ये चीज़ थोड़ा ध्यान दीजिए, ये मीठा का पूरी तरीके से मीठा का काम करता है। और देखिए हम आपको दिखा भी रहे हैं बांध करके कितना अच्छा से ये बंधा रहा है और ये पिघलने वाला बिल्कुल भी नहीं है, बाद में भी इसी तरह ही रहे जिस तरह आप देख रहे हैं अभी। तो चलिए इसी तरीके से हम सारा लड्डू को एक एक करके बना लेते हैं। और थोड़ा सा मतलब गर्म ही होना चाहिए, ज़्यादा भी गर मतलब ठंडा पूरा मत कर लीजिएगा, वरना फिर भी आपका लड्डू बंधाएगा ही नहीं। और आप सब देख सकते हैं ये क्या ही मज़ा लग रहा है, मतलब देखने में भी अच्छा है प्लस खाने में भी उतना ही अच्छा है। तो चलिए देखिए पूरी तरीके से मेरा लड्डू तैयार हो गया है। ऊपर से हम थोड़ा सा पिस्ता डाल दिए हैं, आप चाहें तो गार्निश के लिए आप कोई सा भी इसमें कुछ टाइप में फ्रूट डाल सकते हैं अपना खाने के अकॉर्डिंग जो आपका चॉइस हो। तो इसी टाइप में आप लोग को वीडियो कैसा लगा आज का वीडियो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगे हो तो प्लीज़ लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए हम एक डब्बा में अच्छे से इसको पैक कर देते हैं और ये आप चाहें तो महीनों भर इसको रख के खा सकते हैं। और आप, आप देखिए आज सारे बच्चे भी खुश हो जाएंगे लड्डू देख करके, क्योंकि ये ऐसा चीज़ ही है क्योंकि सभी लोगों को पसंद है, सब लोग बहुत चाव से प्यार से खाते हैं ये। और देखने में भी लाजवाब लग रहा है। आप लोगों को बिलीव नहीं होता होगा कि ये मार्केट का है कि घर का है। तो आप लोग देखे होंगे वीडियो को, यदि फुल देखे होंगे तो सोचो समझ गए होंगे कि घर में बना हुआ लड्डू है ये और बहुत ही ज़बरदस्त है। तो इसी के साथ हम ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे वीडियो में। और आप लोग को अच्छा लगे हो तो प्लीज़ नेक्स्ट ब्लॉग का इंतज़ार कीजिएगा और अच्छा से शेयर कर दीजिएगा वीडियो अच्छा लगे तो। तो ठीक है, बाय बाय।